नमस्कार, आज मैं आपको हनुमान जी के कुछ मंत्रों के बारे में बताने जा रही हूँ। बजरंग बली की पूजा दुखों के नाश के लिए अत्यंत प्रभावशाली मानी जाती है। ऐसी मान्यता है कि जो व्यक्ति उनका ध्यान करता है, उनके मंत्रों का जाप करता है, उन पर बजरंग बली की कृपा हमेशा बनी रहती है। कहा जाता है कि अगर हर मंगलवार और शनिवार को हनुमान जी के चमत्कारिक मंत्रों का जाप किया जाए तो व्यक्ति को कामयाबी हासिल होती है। साथ ही हनुमान जयंती के दिन भी इन मंत्रों का जाप बड़ा फलदायी होता है। पहले मैं आपको हनुमान जी के बारह नामों के बारे में बताती हूँ। हनुमान जी के बारह नाम बारह मंत्र है। मान्यता है कि उनके बारह नामों में इतनी शक्ति है कि इंसान के किसी भी तरह के कष्ट दूर हो जाते हैं, उम्र में वृद्धि होती है, साथ ही समस्त सांसारिक सुखों की भी प्राप्ति होती है। उनके बारह नामों का जाप आप कम से कम मंगलवार और शनिवार को ज़रूर करें। पूरे सप्ताह करने से इसके और अधिक सकारात्मक परिणाम मिलेंगे। हनुमान जी के बारह नाम इस प्रकार हैं। ओम हनुमान, ओम अंजनी सुत, ओम वायुपुत्र, ओम महाबल, ओम रामेष्ट, ओम फागुन सखा, ओम पिंगाक्ष, ओम अमित विक्रम, ओम उदित क्रमन, ओम सीता शोक विनाशन, ओम लक्ष्मण प्राणदाता, ओम दशग्रीव दर्पहा। हनुमान जी के इन बारह नामों का उच्चारण करने से आपकी कई वर्षों से चली आ रही परेशानियां पल भर में छूमंतर हो जाएंगी। आइए अब जानते हैं कि संकट मोचन हनुमान जी के नामों का किन किन समस्याओं में कब और कैसे स्मरण करना चाहिए। दीर्घायु पाने के लिए रोजाना सुबह उठने के साथ ही बिस्तर पर बैठे-बैठे इन बारह नामों का ग्यारह बार बिना रुके उच्चारण करने से आप दीर्घायु होंगे। इसके अलावा आपके ऊपर आने वाली शारीरिक समस्याओं का भी निदान होगा। स्नान करते समय नाम लेने से इष्ट की प्राप्ति होती है। धनवान बने रहने के लिए हनुमान जी के इन नामों की महिमा वैसे तो अनंत है, लेकिन दोपहर के समय अपने ऑफिस, घर या दुकान में बैठकर भी इन बारह नामों का स्मरण करने वाले भक्त के जीवन में पैसों की कमी नहीं रहती। इसके अलावा रुका हुआ धन वापस मिलता है और हनुमान जी के ये बारह नाम कर्ज से भी मुक्ति दिलाते हैं। हनुमान जी के ये बारह नाम खत्म कर देते हैं गृह कलेश, चाहे स्त्री हो या पुरुष। यदि आपके जीवन में पारिवारिक कलेश रहता है, ऐसे लोग यदि महावीर के इन बारह नामों का जाप संध्या काल में करते हैं तो उनके परिवार में सुख शांति बनी रहती है। हनुमान जी के बारह नाम भय और शत्रु से रक्षा करते हैं। यदि आपके जीवन में ज्ञात अज्ञात भय बना रहता है या आपके शत्रु आप पर हावी हो रहे हैं तो ऐसे में आपके लिए संजीवनी बूटी का काम करेंगे हनुमान जी के ये बारह नाम। ऐसे लोगों को रात को सोने से पहले इन बारह नामों का जाप करना चाहिए। हनुमान जी के इन बारह नामों का नियमित रूप से जाप करने से उनकी कृपा आपके ऊपर विशेष रूप से बनी रहती है। किसी नए कार्य की शुरुआत करने से पहले, जैसे दुकान खोलने, मकान का निर्माण, नौकरी की शुरुआत या किसी यात्रा पर जाने से पहले इन बारह नामों का जाप करें, फिर शुरुआत करें। इसके अलावा आप किसी वाद विवाद में पड़े हो या किसी मुकदमे की वजह से परेशान हो तो वहां जाने से पहले भी इन बारह नामों का जाप जरूर करें। पीले कागज पर लाल रंग से लिखकर इन नामों को घर के मुख्य द्वार और पूजा स्थान पर भी लगा सकते हैं। भोजपत्र पर अष्टगंध से लिखकर इसे लॉकेट की तरह गले में धारण कर सकते हैं। इन बारह नामों का निरंतर जाप करने से व्यक्ति की हनुमान जी दसों दिशाओं एवं आकाश पाताल से रक्षा करते हैं। मनोकामना पूरी करने के लिए इन बारह नामों का नित्य प्रातः नौ बार जाप करना चाहिए। टोटल ये एक सौ आठ हो जाएंगे। इससे आपकी सारी मनोकामनाएं पूरी होंगी। आइए अब जानते हैं हनुमान साधना के कुछ अचूक और प्रभावी मंत्रों के बारे में, जिनका जाप करने से हर मनोकामना पूरी होती है और सारे संकट दूर होते हैं। पहला है संपत्ति से जुड़ी समस्या या जीवन की किसी भी समस्या के समाधान के लिए इस मंत्र का जाप करें। ओम मारकाय नमः। नौकरी रोजगार से संबंधित समस्या से मुक्ति पाने के लिए इस मंत्र का जाप करें। ओम पिंगाक्षाय नमः। मान सम्मान और यश पाने के लिए मंत्र है ओम व्यापकाय नमः। दुश्मनों का डर सताए तो ये मंत्र रामबाण का काम करता है। ओम हम हनुमते रुद्रात्मक कायम हुम फट। हनुमान जी की कृपा प्राप्ति के लिए उनके दर्शन के लिए मंत्र है ओम हम पवन नंदनाय स्वाहा। शत्रुओं के हर वार की काट है ये मंत्र। ओम नमो हरि मरकट मरकटाय स्वाहा। मुकदमे वाद विवाद कर्ज से मुक्ति के लिए इस मंत्र का जाप करें। ओम नमो भगवते आंजनेयाय महाबलाय स्वाहा। सुख शांति के लिए इस मंत्र का जाप करें। ओम नमो भगवते हनुमते नमः। हर काम में सफलता, कठिन से कठिन काम को भी सफल बनाने का मंत्र है। दुर्गम काज जगत के जेते, सुगम अनुग्रह तुमरे तेते। हर मनोकामना पूरी करने के लिए मंत्र है। और मनोरथ जो कोई लावे, सोई अमित जीवन फल पावे। ऐश्वर्य की इच्छा पूरी करता है ये मंत्र।
अष्ट सिद्धि नौ निधि के दाता, असवर दीन जानकी माता। सभी प्रकार के कष्टों को दूर करने के लिए और मनोकामनाओं की पूर्ति के लिए मंत्र इस प्रकार है। मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवहुस दशरथ अजर बिहारी। कभी ना ठीक होने वाले रोगों, कष्टों और हर इच्छा की पूर्ति के लिए मंत्र इस प्रकार है। ओम हंग हनुमते नमः। यह भी एक बेहद लाभकारी मंत्र है। हनुमान जी का गायत्री मंत्र इस प्रकार है। ओम आंजनेयाय विद्महे वायुपुत्राय धीमहि तन्नो हनुमान प्रचोदयात्। हनुमान गायत्री मंत्र के बारे में ये भी मान्यता है कि अगर सवा लाख बार इस मंत्र का जप किया जाए तो साक्षात हनुमान जी के दर्शन होते हैं और उनसे मन चाही इच्छा पूरी होती है और मोक्ष की प्राप्ति का वर मिलता है। सभी संकटों, भूत प्रेत बाधा, जादू टोने से मुक्ति के लिए मंत्र है। ओम श्री हनुमते नमः। ये हनुमान कवच मंत्र है। नकारात्मक शक्तियों और किसी भी प्रकार के डर को खत्म करने के लिए मंत्र इस प्रकार है। ओम नमो हनुमते भय भंजनाय सुखम कुरु फट स्वाहा। अब ये जो मंत्र बताए हैं इनका मंगलवार को जाप कर सकते हैं। इन मंत्रों का कम से कम 108 बार या ज़्यादा से ज़्यादा आपकी जितनी क्षमता हो उतनी बार जाप करें, या फिर हर मंगलवार और शनिवार को भी जाप कर सकते हैं, या फिर संकल्प लेके 21 या 40 दिन लगातार भी इनका जाप कर सकते हैं। इनका जाप नहा धोकर स्वच्छ लाल या पीले वस्त्र पहनकर करें। हो सके तो लाल ही आसन का इस्तेमाल करें और हमेशा एक ही समय पर मंत्र जाप करें। अब मंत्र जाप करने से पहले हनुमान जी के सामने घी का या तिल के तेल का दीपक जला लें, उन्हें लाल फूल अर्पित करें, उन्हें बूंदी के लड्डू या गुड़ चने का भोग लगाएं, तुलसी ज़रूर अर्पित करें। कोई प्रसाद ना हो तो मिश्री के साथ तुलसी भी अर्पित कर सकते हैं। फिर सिंदूर में थोड़ा चमेली का तेल मिला के एक पीपल के पत्ते पर इस सिंदूर से अपनी समस्या लिखकर उनके चरणों में रख दें। फिर हनुमान जी का मंत्र जाप शुरू करने से पहले आंखें बंद करके श्री राम का ध्यान जरूर करें। श्री राम जय राम जय जय राम का 5, 7 या 11 बार जाप करें। इसके बाद आंखें बंद करके हनुमान जी का ध्यान करें और सोचें हनुमान जी आपको आशीर्वाद दे रहे हैं। फिर हनुमान जी का मंत्र जाप शुरू करें। मंत्र जाप लाल चंदन या तुलसी की माला से किया जा सकता है। जप करते समय ऐसी धारणा करें कि मेरे चारों तरफ भगवान का नाम घूम रहा है, भगवान के नाम का घेरा मेरी रक्षा कर रहा है।
इस प्रकार जप करते करते शांत व एकाग्रचित हो जाएं। ईश्वर आपकी रक्षा करेंगे। हर कदम पर जीवन की हर मुश्किल राह पर आपका पथ प्रदर्शन करेंगे। मंत्र जाप के बाद भी पाँच, सात या ग्यारह बार श्री राम जय राम जय जय राम जरूर बोलें। कुछ नियमों का ध्यान रखें। जीवन में कोई गलत काम ना करें। हर स्त्री का सम्मान करें। भगवान से अपनी गलतियों के लिए क्षमा याचना जरूर करें और अपने कष्टों के निवारण के लिए प्रार्थना करें। छल कपट कलह कलेश से दूर रहें। मांस मदिरा का सेवन ना करें। महिलाएं हनुमान जी को सिंदूर अर्पित ना करें, घर में किसी और से करवा सकते हैं या लाल फूल अर्पित करें। भगवान हनुमान को चिरंजीवी होने का वरदान मिला हुआ है और ऐसी मान्यता है कि वे आज भी इस पृथ्वी पर जीवित हैं। मान्यता है कि जो भक्त सच्चे मन से उन्हें याद करते हैं तो वो अपने भक्तों की सहायता करने जरूर आते हैं। हनुमान जी की कृपा आप सब पर हमेशा बनी रहे। आशा करती हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। धन्यवाद।